Hello friends, welcome to Lucky Exam YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक जो है वो है Awards, बुक और प्राइज से जितने भी Current Affairs हैं उन सारे Current Affairs को हम लोग कवर करेंगे। और ये जो Current Affairs होगा ये फरवरी मंथ से लेके अगस्त मंथ, अगस्त मंथ तक के Current Affairs को कवर करेंगे। जो आने वाली एग्ज़ाम, जो हमारा एग्ज़ाम है सीजीएल का 2019 जो मार्च के मंथ में कंडक्ट होगा, इसके अलावा CHSL 2019 जो, जो मार्च के मंथ में कंडक्ट होगा, मार्च 2020 में ये एग्ज़ाम होंगे, जिसके लिए ये Current Affairs बनाया गया है। और आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसा कि आपको पता है सीजीएल 2018 हो या CHSL 2018 हो या एमटीएस 2018 हो या फिर सीपीओ 2018 हो, उसमें जो Current Affairs था उस Current Affairs में सबसे ज़्यादा जो पूछा गया था वो सेक्शन था Awards, बुक, प्राइज, और दूसरा था स्पोर्ट्स, और तीसरा था इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स के जो Current Affairs होते हैं वो भी अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसके अलावा स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस थे वो भी पूछा गया था, और अवार्ड, बुक और प्राइज से भी अच्छे खासे क्वेश्चंस पूछे गए थे। और हमारा आज का टॉपिक है जिसमें हम लोग अवार्ड, बुक्स और प्राइज से रिलेटेड सारे क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग जो स्टार्ट करेंगे, हम लोग सबसे पहले फरवरी का देखेंगे, उसके बाद जनवरी, then after December, November, October, September, then last में जो मंथ होगा वो होगा हमारा अगस्त। क्योंकि आपको पता है सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं Current Affairs के वो लास्ट सिक्स मंथ जो होता है उससे ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एसएससी के एग्जाम में, इसलिए लास्ट सिक्स मंथ के Current Affairs को हम लोग यहाँ पे कवर कर रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन फरवरी मंथ का, Who has won the Mathrubhumi Book of the Year Award for two twenty twenty for translation of Blue is like Blue. Blue is like Blue जो किसने लिखा था? विनोद कुमार शुक्ल ने लिखा था, जिसका ट्रांसलेशन किया गया। इसके कारण इन्हें Mathrubhumi book of the year award मिला 2020 के लिए। एक मलयालम न्यूज़पेपर है जिसने इसको ट्रांसलेट किया था इस बुक का, और इस बुक के लिए विनोद कुमार शुक्ल को अवार्ड मिला। वो अवार्ड कौन था? वो था Mathrubhumi book of the year award for 2020। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, तो इसे याद कर ले। Mathrubhumi book of the year पुरस्कार ब्लू इज लाइक ब्लू, जिसके लेखक कौन है? विनोद कुमार शुक्ल। ये जो तीनों है ये तीनों इंपॉर्टेंट है, किसी भी एग्जाम में ये आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, actress Waheeda Rehman has won the national Kishore Kumar Samman award, जो एमपी के एमपी गवर्नमेंट है वो देती है नेशनल किशोर कुमार सम्मान अवार्ड, और ये 2018 के लिए दिया गया था वहीदा रहमान को। तो ये पूछा जा रहा है कौन से स्टेट गवर्नमेंट ये देती है, तो ये मध्य प्रदेश की गवर्नमेंट जो है ये अवार्ड देती है नेशनल किशोर कुमार सम्मान अवार्ड, और 2018 के लिए जो घोषणा किया गया है उसमें वहीदा रहमान को चुना गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा वहीदा रहमान राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान पुरस्कार 2018 के लिए दिया जाता है, किसके द्वारा? मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third, which states transport corporation has won the ministry of transports road safety award 2018-19 for its low accident rate. कम दुर्घटना दर के लिए जो राज्य को मिला है, परिवहन निगम को जो मिला है ये पुरस्कार, और उस पुरस्कार का नाम है ट्रांसपोर्ट्स रोड सेफ्टी अवार्ड 2018-19। तो किस राज्य को मिला है? तो ये दिल्ली राज्य को मिला है, दिल्ली राज्य को मिला है। और इसके अलावा जो पहाड़ी क्षेत्र है उसके लिए अलग से अवार्ड है और उसके लिए नागालैंड को चुना गया, नागालैंड को ये पुरस्कार मिला। और इस पुरस्कार का क्या नाम है? इस पुरस्कार का नाम है रोड सेफ्टी अवार्ड 2018-19। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number four, who is the author of Queen of Suspense. Queen of Suspense जो है वो उसके ऑथर कौन है, ये पूछा जा रहा है। तो इसका ऑथर है Mary Higgins Clark. Queen of Suspense की जो लेखिका है वो मैरी हिगिंस क्लार्क है और इनका हाल ही में निधन हुआ, इसलिए ये आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पेन गौरी लंकेश अवार्ड किसे दिया गया 2019-20 के लिए? तो 2019-20 के लिए जो अवार्ड दिया गया वो दिया गया यूसुफ जमील को ये अवार्ड दिया गया। तो ये था हमारा फेब मंथ का क्वेश्चंस, क्योंकि ये पांच इसलिए है क्योंकि हमने एक से लेके पंद्रह फरवरी तक के क्वेश्चंस को ही सिलेक्ट किया था। और जो नेक्स्ट है हमारा वो जनवरी का है, जिसमें हम लोग हर मंथ में कम से कम दस से पंद्रह पंद्रह क्वेश्चंस जो है हम लोग कवर करेंगे। इस तरह से हमारा जो टोटल जो क्वेश्चंस कवर होगा इन तीन टॉपिक में अप्रॉक्सीमेटली 80 क्वेश्चंस होगा, जो आने वाले एग्जाम एसएससी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे वेबसाइट Luckyexam .com पे जाके वहाँ से इस जगह पे आपको Current Affairs इन हिंदी के सेक्शन में आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा और इंग्लिश का जो सेक्शन है वो अलग है, वहाँ पे भी आप ये पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट वीडियो, सॉरी नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है जनवरी मंथ का। जनवरी मंथ के Current Affairs हम लोग देखते हैं। तो ये हमारा जनवरी मंथ का Current Affairs और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है question number one, who was awarded the Golden Jubilee Fellowship Award for 2018-19 in the field of cryptography and information theory. तो क्रिप्टोग्राफी और सूचना सिद्धांत क्षेत्र में स्वर्ण जयंती फेलोशिप अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया 2018-19 के लिए? तो डॉक्टर श्वेता अग्रवाल को गोल्डन जुबली फेलोशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है हमारा question number two, who won the hundred global child prodigy award 2020 in the singing category for singing 120 languages. तो 100 ग्लोबल चाइल्ड प्रोडिजी अवार्ड जो है किसने जीता? उस सुचेता सतीश ने ये अवार्ड जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the cuckoo's nest. Cuckoo's nest जो है वो पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं ए सेतु माधवन। ए सेतु माधवन जो है द कुकूज नेस्ट के लेखक हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 4, who is the director general of DRDO's aeronautical system also known as missile women of India. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिसाइल वीमेन ऑफ इंडिया पूछा जा रहा है, ना कि मिसाइल मैन ऑफ इंडिया पूछा जा रहा है। तो इसका आंसर कौन सा होगा? इसका आंसर है doctor Tessy Thomas. Doctor Tessy Thomas जो है उन्हें भारत की मिसाइल वुमेन भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 5, name the social worker who got the first Muppavarapu national award for social service on 9 January 2020। First Muppavarapu national award किसे दिया गया था? तो ये दिया गया था डॉक्टर गुट्टा मुनिरत्नम। डॉक्टर गुट्टा मुनिरत्नम को पहला मुप्पावारपू नेशनल अवार्ड राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 6, which famous British award has been awarded to Indian origin writer Jaswinder Bilan for the novel Asha and the Spirit Bird. तो जसविंदर बिलान जो एक लेखिका हैं, इनको एक उपन्यास और उस उपन्यास का नाम है Asha and the spirit bird, उसके लिए पुरस्कार मिला था। तो उस पुरस्कार का नाम क्या है? तो उस पुरस्कार का नाम है बाल साहित्य पुरस्कार, चिल्ड्रेंस लिटरेचर अवार्ड। तो चिल्ड्रेन लिटरेचर अवार्ड जो है वो किसे मिला? वो मिला जसविंदर बिलान को। किस नॉवेल के लिए मिला? Asha and the spirit bird. Next question, question number 7, union home minister Amit Shah released a book named Karm Yoddha Granth, which book is based on the life of the which Indian politician. तो ये जो बुक है जिसका नाम है कर्म योद्धा ग्रंथ, ये किस पे लिखा गया है? ये नरेंद्र मोदी पे लिखा गया है, जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं। तो कर्म योद्धा ग्रंथ जो है नरेंद्र मोदी पे लिखा गया है। नेक्स्ट हमारा question number 8, who was honoured with Madhya Pradesh state government award 2017 and 2018 national Lata Mangeshkar award. तो नेशनल लता मंगेशकर अवार्ड जो है किसे दिया गया 2017 के लिए और 2018 के लिए, जो हाल ही में अनाउंस किया गया था। तो 2017 के लिए किसे दिया गया? ये दिया गया सुमन कल्याणपुर और 2018 के लिए कुलदीप सिंह को दिया गया। कुलदीप सिंह को 2018 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार और सुमन कल्याणपुर को 2017 के लिए राष्ट्रीय लता मंगेशकर पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट है question number 9, who received the Order of Australian Award. Order of Australian Award जो ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, यानी कि ऑस्ट्रेलिया का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलियन सम्मान, वो किसे दिया गया? तो वो दिया गया है किरण मजुमदार शॉ को दिया गया ऑस्ट्रेलिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। नेक्स्ट है हमारा question number 10, who is the author of the book the winning sixer leadership lessons to master released by Anil Radhakrishnan Kumble. तो अनिल कुंबले ने इस बुक को जारी किया और इस बुक का नाम है the winning sixer leadership lessons to master. तो ये किसने लिखा? तो ये लिखा है वेंकट रमन ने। वेंकट रमन ने इस बुक को लिखा है। बुक, बुक का नाम है the winning sixer leadership lessons to master और इसे जारी किसने किया? ये किया अनिल कुंबले ने।
नेक्स्ट है question number 11, who was awarded the Champions of Change Award 2019 for social welfare aspirational districts by former President Pranab Mukherjee. तो champions of change award 2019, champions of change award 2019 से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे सम्मानित किया गया? तो हेमंत सोरेन को सम्मानित किया गया 2019 का चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 12, Pranab Mukherjee released a book titled Relentless. Relentless जो एक बुक है, ये बुक किसकी ऑटोबायोग्राफी है? तो ये बुक यशवंत सिन्हा की ऑटोबायोग्राफी है। रिलेंटलेस बुक जो है ये आत्मकथा है यशवंत सिन्हा का। तो ये था हमारा जनवरी मंथ का Current Affairs. नेक्स्ट है हमारा दिसंबर मंथ का Current Affairs. और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 1, who is the author of the book the legacy of militancy in Punjab long road to normalcy. तो ये बुक जो है वो किसने लिखा है, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है इंद्रजीत सिंह जाजी एंड डोना सूरी। इंद्रजीत सिंह जाजी और डोना सूरी ने इस बुक को लिखा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस बुक का नाम है the legacy of militancy in Punjab long road to normalcy. Next question है हमारा question number 2, name the American actor who was awarded the PETA people for the ethical treatment of animals, जिसका फुल फॉर्म होता है पेटा का, और person of the year award दिया गया 2019 के लिए। तो वो कौन है? वो है Joaquin Ralph Phoenix. Joaquin Raphael Phoenix जो है उनको ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 3, the poet of which language Akkitham Achuthan Namboothiri has been declared the prestigious Jnanpith award 2019। तो जो ये कवि हैं अकितम अच्युतन नंबूदरी, जिन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019, ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 इनको दिया गया, तो वो किस भाषा के कवि हैं? तो किस भाषा के कवि हैं? तो ये मलयालम के कवि हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एग्जाम में आ सकता है कि ज्ञानपीठ पुरस्कार 2019 के जो कवि हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है अकितम अच्युतन नंबूदरी, और किस भाषा के हैं? तो ये मलयालम के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 4, who was honoured with Gangadhar national award 2019 which is awarded in memory of famous poet Gangadhar Mehar. तो गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 जो दिया गया वो किसको दिया गया? वो दिया गया विश्वनाथ प्रसाद तिवारी को गंगाधर राष्ट्रीय पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 5, who won the forty second Jamnalal Bajaj foundation award. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Forty second Jamnalal Bajaj foundation award किसे दिया गया है? तो ये शाहीन मिस्त्री को ये अवार्ड दिया गया है। शाहीन मिस्त्री को बयालीसवां जमनालाल बजाज फाउंडेशन अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 6, who was chosen as the time person of the year 2019। ये भी इंपॉर्टेंट है। टाइम पर्सन ऑफ द ईयर 2019 जो है किसे दिया गया? तो ये दिया गया ग्रेटा थनबर्ग को दिया गया।
नेक्स्ट है question number 7, who was awarded the National Tansen Samman Award for the year 2019। बहुत इंपॉर्टेंट है, नेशनल तानसेन सम्मान अवार्ड जो दिया गया वो किसे दिया गया था? तो उसे दिया गया था पंडित विद्याधर व्यास। पंडित विद्याधर व्यास को राष्ट्रीय तानसेन सम्मान पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट है question number 8, which state police was awarded President's colours and became the seventh to receive the honour. तो प्रेसिडेंट कलर से सम्मानित किया गया वो स्टेट कौन सा है? तो वो स्टेट है Gujarat. Next question number 9, name the Indian politician who won the Sahitya Akademi Award 2019 for his book An Era of Darkness the British Empire in India. तो An Era of Darkness the British Empire in India जो है वो किसके द्वारा लिखा गया है जिसके लिए उन्हें साहित्य अकादमी अवार्ड भी दिया गया? तो वो है शशि थरूर। शशि थरूर जो एक पॉलिटिशियन है केरला के, जिन्हें ये अवार्ड दिया गया साहित्य अकेडमी अवार्ड। और किस बुक के लिए दिया गया? तो बुक का नाम है An Era of Darkness the British Empire in India. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए ये। नेक्स्ट है हमारा question number 10, which Tamil novel written by author Cho Dharman recently got Sahitya Akademi Award for the year 2019। लेखक जो चो धर्मन है उनके द्वारा लिखित जो उपन्यास है उस उपन्यास का क्या नाम है जिसके लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो उस उपन्यास का नाम है सूल। सूल उपन्यास के लिए ऑथर चो धर्मन को, लेखक चो धर्मन को ये पुरस्कार दिया गया साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019। नेक्स्ट है हमारा question number 11, who won the DSC award 2019 in South Asian literature. तो डीएससी अवार्ड 2019 के लिए साउथ एशियन लिटरेचर में किसे दिया गया? तो ये दिया गया अमिताभ बागची। अमिताभ बागची को दक्षिण एशियाई साहित्य में डीएससी पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 12, who won the prestigious Jankavi P Savalaram Memorial Award 2019 for his contribution in the field of cinema and theatre. तो ये जो अवार्ड है पी सावलाराम मेमोरियल अवार्ड 2019 उसे किसे दिया गया? तो ये दिया गया शरद पोंगछे। शरद पोंगछे को ये अवार्ड दिया गया, पी सावलाराम मेमोरियल अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया। लास्ट क्वेश्चन है हमारा दिसंबर मंथ का, question number 13, which state won the most film friendly state award at the sixty sixth National Film Fair Film Awards. तो फ्रेंडली स्टेट के लिए किसे ये अवार्ड दिया गया नेशनल फिल्म Awards? तो ये उत्तराखंड को दिया गया। उत्तराखंड को मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट है हमारा मंथ जो है वो है नवंबर मंथ का Current Affairs. और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 1, with the twenty eighth Vyas Samman for the year 2018 in New Delhi, who was awarded for the twelfth compilation of poetry collection as many people as many love. तो जो कविता संग्रह जितने लोग उतने प्रेम के लिए बारहवें संकलन के लिए जिसे सम्मानित किया गया वो, वो कौन है जिसको अट्ठाईसवां व्यास सम्मान दिया गया? तो वो है लीलाधर जगुड़ी। लीलाधर जगुड़ी को जितने लोग उतने प्रेम के बारहवें संकलन के लिए उन्हें अट्ठाईसवें व्यास सम्मान के लिए सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, Who won India's richest JCB Award for Literature 2019 for the Far Field for the first time at the award ceremony held at Rambagh Palace, Rajasthan, Jaipur? तो फार फील्ड के लिए साहित्य 2019 के लिए जेसीबी पुरस्कार किसे दिया गया? तो ये दिया गया माधुरी विजय को। माधुरी विजय को जेसीबी पुरस्कार दिया गया, किसके लिए दिया गया? The far field के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number third, who won the Sastharam award 2019? Sastharam पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? तो केपी नंद कुमार को सस्थाराम पुरस्कार 2019 दिया गया। नेक्स्ट है जेसीबी अवार्ड किसे दिया गया लिटरेचर के लिए? तो माधुरी विजय, जिसे हम लोगों ने अभी देखा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, who was awarded the UAE government supported 2019 Asia Business Leadership Forum, जिसका फुल फॉर्म होता है ए बी एल एफ का फुल फॉर्म होता है Asia Business Leadership Forum Global Asian Award से किसे सम्मानित किया गया? तो कुमार मंगलम बिरला को 2019 का Asia Business Leadership Forum Global Asian Award से सम्मानित किया गया। तो ग्लोबल एशियन अवार्ड जो है कुमार मंगलम बिरला को मिला। नेक्स्ट है हमारा question number six, who won the Gemcon Young Literature Award for the year 2019 for his manuscript Nisidho? तो अपनी पांडुलिपि निषिधो के लिए वर्ष 2019 के लिए जेमकन यंग लिटरेचर अवार्ड किसे मिला? तो ये मिला अभिषेक सरकार को, ये पुरस्कार दिया गया है Gemcon Young Literature Award. Next question है हमारा question number seven, who was awarded the Lifetime Achievement Award by the Indian Council of Medical Research? तो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड जो दिया गया वो किसे दिया गया? वो दिया गया किरण मजमुदार शॉ को Indian Council of Medical Research के द्वारा दिया गया। नेक्स्ट है question number eight, Tata Literature Live who has been selected for the Lifetime Achievement Award 2019? Tata Literature Live Lifetime Achievement Award 2019 के लिए किसे चुना गया? के सच्चिदानंद को ये चुना गया। के सच्चिदानंदन को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2019 टाटा लिटरेचर लाइव के लिए दिया गया। नेक्स्ट है question number nine, which Indian film won two awards for best screenplay and best director at the seventh Asian Film Festival Barcelona 2019 held in Barcelona Spain? तो बार्सिलोना में जो सातवें एशियाई फिल्म महोत्सव हुआ उसके लिए बेस्ट स्क्रीन प्ले और बेस्ट डायरेक्टर के लिए जो मूवी घोषित किया गया, जिसको पुरस्कार मिला, वो मूवी मूवी कौन था? तो वो मूवी था भोंसल। भोंसले जो था वो मूवी का नाम था जिसे ये सम्मान दिया गया। नेक्स्ट है question number ten, which PhD student of India has been awarded the BRICS Young Innovator Award? तो पीएचडी स्टूडेंट जो इंडिया का एक स्टूडेंट है जिन्हें ये अवार्ड दिया गया और अवार्ड का नाम है ब्रिक्स। ब्रिक्स जो एक संस्था है जो आपको पता होगा, जिसमें B for B for Brazil, Russia, India, China और साउथ अफ्रीका आता है। उसमें ब्रिक्स यंग इनोवेटर अवार्ड किसे दिया गया ये पूछा जा रहा है। तो यंग इनोवेटर अवार्ड रवि प्रकाश को दिया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 11, Who was awarded the International Children's Peace Prize 2019 organized by Dutch Kids Right Organization in the Hague, Netherlands? तो इंटरनेशनल चिल्ड्रंस पीस प्राइज 2019 किसे दिया गया? तो ये दिया गया ग्रेटा थनबर्ग एंड दिव्या मालोम को ये अवार्ड दिया गया। अवार्ड का नाम है international children peace prize 2019। International children peace prize 2019 Greta Thunberg और दिव्या मालोम को दिया गया। नेक्स्ट है हमारा question number 12, who is ready to join the Indian Navy as the first female pilot? तो फर्स्ट फीमेल पायलट कौन थी जिसने इंडियन नेवी को ज्वाइन किया? तो उनका नाम है शिवांगी। शिवांगी जो है पहली महिला पायलट है जो भारतीय नौसेना में शामिल हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 13, who is the author of the book titled the third pillar how markets and the state leave the community behind? Book का नाम है the third pillar how markets and the state leave the community behind. तो इस बुक के लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आने वाले एग्जाम के लिए, क्योंकि इस बुक के जो लेखक हैं वो हैं रघुराम राजन, जो हमारे आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं और इन्होंने ये बुक लिखा है, तो इसलिए हो सकता है आने वाले एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। और ये बुक का नाम है the, the third pillar how markets and the state leave the community behind के ऑथर हैं रघुराम राजन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा question number 14, name the Indian journalist who won the International Press Freedom Award 2019 by the Committee of Protect Journalist CPJ in New York. तो अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2019, इंटरनेशनल प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2019 के लिए किसे चुना गया? तो नेहा दीक्षित। नेहा दीक्षित को अंतर्राष्ट्रीय प्रेस स्वतंत्रता पुरस्कार 2019 मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 15, who is the author of the book finding the gaps transferable skills title best to be you? तो जो बुक का नाम है, बुक का नाम है finding the gaps transferable skills titled best to be you. इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है Simon James Arthur Taffel. Simon James Arthur Taffel जो है इनके लेखक है और बुक का नाम है finding the gaps transferable skills titled best to be you. Next है हमारा question number 16, name the Indian weight lifter who was awarded the twenty seventh Eklavya award 2019। Twenty seventh Eklavya award बहुत इंपॉर्टेंट है। ट्वेंटी सेवन्थ एकलव्य अवार्ड 2019 जो है किसे मिला? तो ये मिला झोली दलबेहरा को ये अवार्ड दिया गया और इस अवार्ड का नाम है ट्वेंटी सेवन्थ एकलव्य अवार्ड 2019। नेक्स्ट है हमारा at what age of Mayank Pratap Singh of Rajasthan will become the youngest जज ऑफ इंडिया। तो ये पूछा जा सकता है एग्जाम में कि यंगेस्ट जज है इंडिया के, वो कौन है, उनका उसका नाम क्या है? तो उनका नाम है मयंक प्रताप सिंह। मयंक प्रताप सिंह उनका नाम है और वो कहाँ के रहने वाले हैं? वो राजस्थान के रहने वाले हैं और ये सबसे कम उम्र के जज हैं जिनकी आयु मात्र 21 साल है। तो ये था हमारा नवंबर मंथ का Current Affairs. अब हम लोग देखेंगे अक्टूबर मंथ के Current Affairs को।
Question number one, who won the Royal Society Science Book Prize 2019 award? Royal Society Science Book Prize 2019 award जो है दिया गया, किसके लिए दिया गया? एक बुक लिखा गया, बुक का नाम है Invisible Women Data Bias in World Design for Men. तो इस के किसे दिया गया? इनका नाम है कैरोलिन क्रेडो प्रेज। कैरोलिन क्रेडो प्रेज को Royal Society Science Book Prize 2019 से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number two, who is the author of the book title India and Netherlands past present and future? तो इस बुक के जो लेखक है उनका नाम क्या है? बुक का नाम है India and Netherlands past present and future. तो इस बुक का नाम है वेणु, जो लिखा है जिन्होंने, उनका नाम है वेणु राजामोनी। वेणु राजामोनी ने ये बुक को लिखा है। नेक्स्ट है हमारा question number third, which state was awarded the best teaching and shared space award 2019? सर्वश्रेष्ठ शिक्षण और साझा अंतरिक्ष पुरस्कार 2019 से किस स्टेट को सम्मानित किया गया? तो जम्मू एंड कश्मीर को best teaching and shared space award 2019 से सम्मानित किया गया जम्मू एंड कश्मीर को। नेक्स्ट है हमारा question number four, who is the author of the book the tech whisperer? The tech whisperer के जो लेखक हैं वो कौन है? तो वो है जसप्रीत बिंद्रा। जसप्रीत बिंद्रा जो है द टेक विस्परर के लेखक हैं। नेक्स्ट है हमारा question number five, who was awarded the Nobel Prize in Physics 2019 for theoretical discoveries in physical cosmology? तो ये जो नोबेल प्राइज से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इन सारे क्वेश्चंस को हम लोग अभी देखेंगे। और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नोबेल प्राइज फिजिक्स में 2019 के लिए किसे मिला? तो जेम्स पेबल्स को ये दिया गया नोबेल प्राइज फिजिक्स 2019 के लिए। नेक्स्ट है हमारा, name the Indian Forest Service IFS officer who was awarded the fourth Asian Environment Enforcement Award for 2019। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड है और इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में। और ये अवार्ड का नाम क्या है? ये अवार्ड का नाम है फोर्थ एशिया पर्यावरण परिवर्तन पुरस्कार। तो ये किसे दिया गया? ये रमेश पांडे को दिया गया fourth Asia Environment Enforcement Award for 2019। Next है हमारा question number seven, who is the author of the book being a guided journal for deciding your voice? तो इस बुक के लेखक कौन है? इस बुक के लेखक है मिशेल ओबामा। बुक का नाम क्या है? बुक का नाम है being a guided journal for deciding your voice. Next है हमारा question number eight, who won the 2019 Nobel Prize in the field of chemistry? Chemistry में नोबेल प्राइज किसे मिला था और किस काम के लिए मिला था? लिथियम आयन बैटरी जो है उसमें काम करने के लिए, महत्वपूर्ण योगदान के लिए ये केमिस्ट्री का पुरस्कार मिला था। तो वो है John B Goodenough, M Stanley Whittingham and Akira Yoshino, ये तीनों को ये अवार्ड दिया गया।
नेक्स्ट है हमारा question number 9, who is the author of the book titled Carpenter and Kings Western Christianity and the Idea of India. तो इस बुक के लेखक कौन है जिसका नाम बुक का है Carpenter and Kings Western Christianity and the Idea of India. तो इसके लेखक हैं सिद्धार्थ शर्मा। सिद्धार्थ शर्मा जिसके, जिसके लेखक हैं इस बुक के। नेक्स्ट है हमारा question number 10, who was honoured with the health council award 2019। ये भी इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट है। हेल्थ काउंसिल अवार्ड 2019 के लिए global organisation of people of Indian origin किसे दिया गया? तो ये हितेश भट्ट को ये अवार्ड दिया गया, हेल्थ काउंसिल अवार्ड 2019। और किसके द्वारा दिया गया था? तो ये दिया गया था global organisation of people of Indian origin GOPIO के द्वारा हेल्थ काउंसिल अवार्ड 2019 दिया गया हितेश भट्ट को। हितेश भट्ट को दिया गया स्वास्थ्य परिषद पुरस्कार 2019 किसके द्वारा दिया गया है? जीओपीआईओ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 11, name the first Ethiopia who was awarded the Nobel Peace Prize 2019। यानी कि नोबेल पीस प्राइज जो मिला था 2019 में उसे किसे मिला था? ये मिला था अबी अहमद अली। ये फर्स्ट इथियोपिया था जिसे ये नोबेल प्राइज मिला था, Nobel peace prize Abiy Ahmed Ali. Question number 12, the 2019 Nobel Prize for which area has been awarded to scientist professor William J Kaelin Junior, Sir Peter J Ratcliffe and professor Craig Le Semenza for the discoveries of how cell sense and adapt to oxygen availability. तो ये किसे मिला था? ये मिला था Nobel prize of for medicine के लिए इन तीनों को ये प्राइज मिला था। मेडिसिन के क्षेत्र में इन तीनों को प्राइज दिया गया था। किसके लिए दिया गया था? सेल्स के लिए दिया गया था। किस, किस तरह से सेल्स जो है ऑक्सीजन को सेंस करता है और उसे एडप्ट करता है, तो मेडिसिन के लिए दिया गया था। नेक्स्ट है हमारा question, question number 13, which Nobel Prize of the year 2019 has been announced to Michel Mayor, Didier Queloz and James Peebles. तो फिजिक्स के लिए जेम्स पेबल्स, डिडियर कॉलेज और मिशेल मेयर को दिया गया था भौतिकी का नोबेल पुरस्कार। भौतिकी का नोबेल पुरस्कार मिशेल मेयर, जेम्स पेबल और डिडियर कॉलेज को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 14, name the highest civilian honour of Comoros which was confirmed on the vice president Venkaiah Naidu by the president of Comoros mister Azali Assoumani. तो कोमोरोज के जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है उसका नाम पूछा जा रहा है, जो किसे दिया गया? वेंकैया नायडू जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट है इंडिया के, उनको ये सम्मान दिया गया जो एक सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। तो उसका नाम पूछा जा रहा है, तो उसका नाम है order of green crescent. Order of green crescent जो नाम है इसका, और ये वेंकैया नायडू को दिया गया। नेक्स्ट है question number 15, who got the 2019 Booker prize. 2019 का जो बुकर प्राइज है वो किसे मिला? तो ये मिला Margaret Atwood and Bernardine Evaristo को ये अवार्ड दिया गया है 2019 का बुकर पुरस्कार। 2019 का बुकर पुरस्कार मार्गरेट एटवुड और बर्नार्डिन एवरिस्टो को मिला।
नेक्स्ट है हमारा question number 16, where was Our Lady of Glory Church which won the award of merit during the UNESCO Asia Pacific Awards for Cultural Heritage Conservation 2019? Our Lady of Glory Church ये कहाँ पे स्थित है जिसके लिए ये अवार्ड दिया गया? तो ये कहाँ पे है? ये मुंबई में स्थित है जिसके लिए अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 17, who got the Face of Asia Award 2019 at the 24th Busan International Film Festival BIFF? तो ये किसे दिया गया? फेस ऑफ एशिया अवार्ड 2019 ये दिया गया भूमि पेडनेकर को फेस ऑफ एशिया अवार्ड 2019। नेक्स्ट है हमारा question number 18, name the first Indian film maker who won the prestigious Kim Ji Sok award 2019 for his film Livelihood और मार्केट। लेवुड और मार्केट के लिए जो पुरस्कार मिला इंडियन फिल्म मेकर का, वो पुरस्कार का नाम था किम जी सोक अवार्ड 2019। वो किसको मिला? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये अवार्ड प्रदीप कुरबा को मिला। प्रदीप कुरबा को कौन सी फिल्म के लिए? ये फिल्म का नाम था लेवुड और मार्केट, जिसके लिए इसे किम जी सोक अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट है question number 19, who is the author of the book Good Economics for Hard Times? तो Good Economics for Hard Times किसे दिया गया? अभिजीत बनर्जी को, जो हाल ही में इनको भी नोबेल प्राइज मिला था इकोनॉमिक्स में। तो बुक का नाम है इनका Good Economics for Hard Times, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनको नोबेल प्राइज मिला था, तो हो सकता है इससे रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, Good Economics for Hard Times किसने लिखा था। तो ये था हमारा अक्टूबर मंथ का Current Affairs. नेक्स्ट जो है हमारा वो है सितंबर मंथ का Current Affairs. और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 1, who is the author of the book India's Lost Frontier, the story of North West Frontier Province of Pakistan? तो ये जो बुक का नाम है, बुक का नाम है India's Lost Frontier, the story of North West Frontier Province of Pakistan. ये किसने लिखा? तो ये लिखा राघवेंद्र सिंह ने इस बुक को लिखा था। Next question number 2, which award has been awarded to IPS Aparna Kumar by President Ramnath Kovind on National Sports Day? तो ये जो अवार्ड दिया गया अपर्णा कुमार को रामनाथ कोविंद के द्वारा, उस अवार्ड का नाम क्या था? तो वो अवार्ड था तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहस पुरस्कार 2016, जो आईपीएस अपर्णा कुमार को दिया गया। Next question number 3, who wrote a book titled Fortune Turners, the Quartet that Spun India to Glory? तो ये जो बुक का नाम है, बुक का नाम है Fortune Turners, the Quartet that Spun India to Glory. ये बुक किसने लिखा? तो ये बुक आदित्य भूषण एंड सचिन बजाज, सचिन बजाज और आदित्य भूषण ने Fortune Turner the Quartet that Spun India Glory को लिखा। नेक्स्ट है question number 4, which Indian city was conferred with the emerging destination on the global accessible tourism market in 23rd session of the United Nations World Tourism Organization's General Assembly for 2019?
तो 2019 के लिए भारतीय शहर को वैश्विक सुलभ पर्यटन बाजार में उभरते हुए किस शहर को दिखाया गया है? तो वो शहर है त्रिशूर, केरला। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 5, who release the book title rethinking good governance? Rethinking good governance जिसने लिखा है वो कौन है? तो वो है विनोद राय। विनोद राय जो एक कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल कैग के भी रह चुके हैं और इस बुक को जो रिलीज़ किया है वो एम वेंकैया नायडू ने रिलीज़ किया और इस बुक का नाम है रीथिंकिंग गुड गवर्नेंस। नेक्स्ट है question number 6, who was honoured with the outstanding performing arts award 2019 at the annual twenty first century icon awards held in London, United Kingdom. तो twenty first century icon awards में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मिंग आर्ट्स अवार्ड 2019 किसे दिया गया? तो सोनू निगम को ये पुरस्कार दिया गया, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मिंग आर्ट्स अवार्ड 2019। नेक्स्ट है हमारा question number 7, prime minister of which country Sheikh Hasina has been awarded the doctor Kalam Smriti international excellence award? Doctor Kalam Smriti international excellence award किसे दिया गया था? तो शेख हसीना को दिया गया और वो किस देश की प्रधानमंत्री हैं? वो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। तो डॉक्टर कलाम स्मृति अंतर्राष्ट्रीय उत्कृष्ट पुरस्कार शेख हसीना को दिया गया जो बांग्लादेश की प्रधानमंत्री हैं। तो ये था हमारा सितंबर मंथ का Current Affairs. नेक्स्ट जो हमारा है लास्ट मंथ है वो है अगस्त का महीना। तो इसमें देखते हैं और फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 1, who was honoured with the prestigious entrepreneur award of 2019 in program organised by America's business magazine Entrepreneur India. तो अमेरिका का जो बिजनेस मैगजीन है उसके द्वारा किसे एंटरप्रेन्योर अवार्ड ऑफ 2019 दिया गया? तो वो है रूहान राजपूत, जिसे ये अवार्ड दिया गया उद्यमी पुरस्कार का। Next question number 2, name the youngest doctor of Gulbarga Kalaburagi Karnataka who was awarded pride of nation award by the defence minister of India Rajnath Singh. Pride of nation award important है। प्राइड ऑफ नेशन अवार्ड जिसे दिया गया उनका नाम क्या है? जो डॉक्टर हैं, यंगेस्ट डॉक्टर हैं, उनका नाम है विनायक एस हिरमत, जिन्हें ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट है question number 3, who has been awarded the highest award of their country by the government of Guyana, the West African country. तो हाल ही में जो गुयाना के जो हाईएस्ट अवार्ड है उस देश का जो सर्वोच्च पुरस्कार से उनको सम्मानित किया गया वो है हमारे president Ramnath Kovind. Question number 4, which state got the award of most film friendly state at the national film awards? तो मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का जो अवार्ड दिया गया वो है उत्तराखंड। अभी हम लोगों ने देखा था उत्तराखंड को ये पुरस्कार मिला था मोस्ट फिल्म फ्रेंडली स्टेट का नेशनल फिल्म Awards में। Question number 6, who got the best feature film award at the sixty sixth national film awards? तो सिक्सटी सिक्स नेशनल फिल्म अवार्ड में बेस्ट फीचर फिल्म का जो पुरस्कार दिया गया वो दिया गया हेलारो को, जो एक गुजराती फिल्म है।
नेक्स्ट है question number six, who is the first women president of Indian National Science Academy? First women president of Indian National Science Academy I N S A, इसका फुल फॉर्म होता है इंडियन नेशनल साइंस एकेडमी, उसका जो फर्स्ट वीमेन प्रेसिडेंट है वो कौन है? तो वो है चंद्रिमा साहा। चंद्रिमा साहा जो प्रथम महिला अध्यक्ष है आई एन एस ए की। Next question number seven, which Indian journalist was awarded the 2019 Prem Bhatia award for political reporting? तो प्रेम भाटिया अवार्ड 2019 के लिए राजदीप सरदेसाई को ये अवार्ड मिला। नेक्स्ट है question number eight, which Indian state was awarded the best innovation initiative leadership award at the fourteenth World Education Summit 2019 for its achievement in higher education? तो हायर एजुकेशन के लिए best innovation initiative leadership award दिया गया, वो अवार्ड किस स्टेट को, किस राज, राज्य को दिया गया? तो वो राज्य है राजस्थान। राजस्थान को सर्वश्रेष्ठ नवाचार और पहल नेतृत्व पुरस्कार से सम्मानित किया गया चौदहवें विश्व शिक्षा शिखर सम्मेलन 2019 में। नेक्स्ट है question number nine, who will be honoured with 2019 Charlie Chaplin Britannia Award for excellence in comedy on 25 October? तो 2019 का चार्ली चैपलिन ब्रिटानिया अवार्ड जो दिया गया वो किसे दिया गया? वो दिया गया स्टीव कोगन। स्टीव कोगन को ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number ten, name the scientist who was awarded doctor APJ Abdul Kalam award 2019 of Tamil Nadu government during India Independence Day. तो डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार 2019 से जो सम्मानित किया गया तो उनका नाम था के सिवन। के सिवन जिन्हें ये पुरस्कार मिला डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम पुरस्कार 2019। नेक्स्ट है हमारा question number eleven, name the military personnel who were awarded the Vir Chakra 2019 on Independence Day 2019। तो वीर चक्र 2019 से जिसे सम्मानित किया गया वो है अभिनंदन वर्धमान। वर्धमान को वीर चक्र 2019 से सम्मानित किया गया। Question number twelve, UAE's highest civilian award Order of Zayed is named after. तो ऑर्डर ऑफ जायद जिसका ना, नाम से है, ये किस नाम पे रखा गया है, किसके नाम पे ही रखा गया है अवार्ड? तो उनका नाम है शेख जायद बिन सुल्तान अल नहयान के नाम पे ये अवार्ड रखा गया ऑर्डर ऑफ जायद, जो एक सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भी है। Question number thirteen, name the first prime minister of India who visited Bahrain. Bahrain visit करने वाले first prime minister of India कौन है? वो है नरेंद्र मोदी। नरेंद्र मोदी जो है first prime minister of India है जिसने बहरीन का दौरा किया। Question number fourteen, who became the first women officer to be appointed as the flight commander, second in command of the flight unit of the Indian Air Force? तो भारतीय वायुसेना की जो उड़ान कमांडर के रूप में नियुक्त होने वाली पहली महिला अधिकारी कौन है? वो है शालिजा धामी। शालिजा धामी पहली महिला अधिकारी हैं जो उड़ान कमांडर के रूप में भारतीय वायुसेना में है।
नेक्स्ट है question number 15, who was awarded the prestigious fellowship of Institute of Directors IOD 2019 during the 29th Institute of Directors IOD annual day. तो fellowship of Institute of Directors 2019 से सम्मानित किया गया वो है शशि शंकर। तो ये था हमारा अगस्त मंथ का Current Affairs. टोटल हम लोगों ने जो Current Affairs देखा है जो अवार्ड से रिलेटेड, बुक से रिलेटेड और प्राइस से रिलेटेड है, अप्रॉक्सीमेटली 80 टू 90 क्वेश्चंस है जो बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले SSC CGL 2019 और CHSL 2019 जो MARCH 2020 में होगा ये एग्जाम, उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा स्पोर्ट्स से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं जो हमारे CGL के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, उसको भी हम लोग देखेंगे। और फिर इसके बाद लास्ट में हम लोग इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चंस को देखेंगे, Current Affairs से रिलेटेड क्वेश्चंस को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो होगा हमारा स्पोर्ट्स का।